चंद्रमा की चमकदार परिपूर्णता, प्रचुरता और उदार आशीर्वाद का प्रतिनिधित्व करती है। इसलिए पूर्णिमा का दिन महत्वपूर्ण गतिविधियों को शुरू करने और पूरा करने के लिए बहुत शुभ समय माना जाता है। प्रत्येक पूर्णिमा के दिन किसी शिव मंदिर में सवा किलो अखंडित चावल लेकर जाएं। फिर भगवान शिव की विधिपूर्वक पूजा करके अपने दोनों हाथों को मिलाकर उसमें जितना चावल आ सके उतना लेकर शिवलिंग पर चढ़ा दें और बाकी चावल दक्षिणा सहित वहीं मंदिर में पुजारी या जरूरतमंद को दान में दे दें। इस उपाय को हर पूर्णिमा सावन के सभी सोमवार को करने से भगवान भोले शंकर की कृपा मिलती है। समस्त आर्थिक संकट अड़चने दूर होते हैं। घर कारोबार में मां लक्ष्मी का वास होता है। कार्य क्षेत्र में श्रेष्ठ सफलता मिलती है। पूर्णिमा के दिन शिवलिंग पर शहद, कच्चा दूध, बेलपत्र, शमीपत्र और फल चढ़ाने से भगवान शिव की जातक पर सदैव कृपा बनी रहती है। पूर्णिमा के दिन घिसे हुए सफेद चंदन में केसर मिलाकर भगवान शंकर को अर्पित करने से घर से कलह और अशांति दूर होती है। पूर्णिमा के दिन एक आटे का दीपक बनाकर उसमें तिल का तेल भरकर उस दीपक को प्रात पीपल के वृक्ष के नीचे जलाकर अपनी मनोकामना कहें। इस उपाय को करने से धन मार्ग में आने वाली बाधाओं का निवारण होता है, कार्यों में सफलता मिलने लगती है। प्रत्येक पूर्णिमा पर सुबह के समय घर के मुख्य दरवाजे पर आम के ताजे पत्तों से बनाया हुआ तोरण अवश्य ही बांधे। इससे भी घर में शुभता का वातावरण बनता है। पूर्णिमा के दिन मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए मां को मखाने का भोग लगाकर सफेद या गुलाबी साफ वस्त्र धारण करके पूर्व दिशा में मुख करके श्री सूक्त का पाठ का पाठ करें। पूर्णिमा के दिन श्री सूक्त के पाठ से मां लक्ष्मी शीघ्र प्रसन्न होती है। पूर्णिमा, एकादशी एवं प्रत्येक शुक्रवार के दिन श्री महालक्ष्मी अष्टकम स्तोत्र का पाठ अवश्य ही करें। इससे मां लक्ष्मी का उस घर में स्थायी निवास हो जाता है। जातक को जीवन में किसी भी चीज का अभाव नहीं रहता है। लंबे और प्रेम से भरे दाम्पत्य जीवन के लिए पूर्णिमा और अमावस्या को जातक को शारीरिक संबंध बिल्कुल भी नहीं बनाना चाहिए। प्रत्येक पूर्णिमा को चंद्रमा के उदय होने के बाद साबूदाने की खीर मिश्री डालकर बनाकर मां लक्ष्मी को उसका भोग लगाएं, फिर उसे प्रसाद के रूप में वितरित करें। धन आगमन का मार्ग बनेगा। पूर्णिमा के दिन भगवान श्री विष्णु को पंचामृत से स्नान कराकर, चूरमे का भोग लगाकर, पीले पुष्प अर्पित करके घर पर सत्यनारायण की कथा करने से पापों का नाश होता है। समस्त भौतिक एवं सांसारिक सुखों की प्राप्ति होती है।